नमस्कार आप देख रहे हैं हर्याना नियूजर आपके साथ मैंनु चौधरी और हमारे खास प्रोग्राम हर्याना डाइरी में आपका स्वागतिन स्थानिय निकाय चुनाव में बीजेपी ने शांदार जीत हासिल की है नगर परिशत चुनाव में जहां 18-11 सीटों पर बीजेपी जेचेपी ने जीत धर्श की है वहें नगर पालिका में 28 में से 14 सीटों पर बीजेपी जेचेपी ने परचम लहर आया है इस शांदार जीत के साथ ही बीजेपी में जीत का जशन देखने के लिए मिल रहा है कैबिन एक मंत्री मूलचंद शर्मा ने मुख्य मंत्री मनोहरलाल को मिठाए खिलाकर खुशे जाहिर की आप इसके पूरे के इंचार्ज आपको बदाए आएब आपको निकाय चुनाब में जीत धर्ज करने वाले परत्याशियों के बारे में क्राफिक्स के जरीवाद आते हैं तो नगर परिशद जजजर से जिले सी जीते हैं पीछे पी के उमीदवार थे नगर परिशद चर्किदाधरी से बक्षी राम सैनी जीते हैं वह नगर परिशद फत्याबाद से राजजेंदर सी जीते हैं नगर परिशद सोहोना से अन्जु देवी जीती है नगर परिशद जीन से अनुराधा सैनी जीती है नगर परिशद बहादुर गड़ से सरोज जीती है नगर परिशद कैथल से सुर्भिक गर्ग जीती है नगर परिशद कालका से क्रिशनलाल लांभा जीते हैं नगर परिशद गोहाना से रजनी विर्मानी जीती हैं नगर परिशद नर्वाना से मुकेश रानी जीती हैं नगर परिशद पलवल से डॉक्टर यश्पाल जीते हैं नगर परिशद नुहू से जेचेपी के संजे कुमार जीते हैं नगर परिशद होडल से इंद्रेश कुमारी जीती है निर्दलिय उमीदवार थी नगर परिशद हांसी से निर्दलिय उमीदवार प्रभिन जीते हैं नगर परिशद तोहाना से निर्धलिया उमेद्वार नरेश कुमार जीते हैं नगर परिशद नारनोल से निर्धलिया उमेद्वार कमलेश जीती हैं नगर परिशद नर्वाना से निर्धलिया उमेद्वार मुकेश रानी जीती हैं नगर परिशत भिवानी से निर्दलिय उमीदवार पीती जीती है तो नगर पालिका लाडवा से साक्षिक खुराना जीती है बीचेपी की उमीदवार थी नगर पालिका साडोर से शालिनी जीती है नगर पालिका गन्नोर से बीचेपी की अरुन त्यागी जीती जीते, नगरपालिका अस्मालखा से बीचेपी के अशोक कुमार जीते, नगरपालिका कुंडली से बीचेपी के शिमलादेवी जीते, नगरपालिका घरोणा से बीचेपी के लक्की गुपता जीते, नगरपालिका महेंदर गड़ से बीचेपी के रमेश सैनी जीते नगरपालिका पुन्हाना से बीचेपी के बलराज जीते नगरपालिका पिहोबा से बीचेपी के आशिष चक्रपानी जीते नगरपालिका नांगल से बीचेपी की प्रिया सैनी जीती नगरपालिका राजोंस से बीचेपी की भवीता जीती नगरपालिका फिरोसपुर जिर्का से बीचेपी के मनीश कुमार जीते नगरपालिका शाहबाद से जज़ेपी के गुलशन कुमार जीते नगरपालिका गूला चीका से जज़ेपी के रेखा रानी जीती नगरपालिका इस्माईलाबाद से आमाद्वी पाकी की नीशाग कानो बांगा जीती नगरपालिका रानिया से निर्धलिया मनुज सचदेवा जीते नगरपालिका महम से निर्धलिया भार्ती जीती नगरपालिका बावल से निर्धलिया विरेंदर सीही जीते नगरपालिका एलनाबाद से निर्दलिया रामसीन सौलंकी जीते नगरपालिका तराबडी से निर्दलिया विरेंदर कुमार बिल्ला जीते नगरपालिका निसिंग से निर्दलिया रोमी सिंगला जीते नगरपालिका उच्छाना से निर्दलिया विकास जीते नगरपालिका नारायन गड़ से निर्दलिया रिंकी जीती नगरपालिका रदिया से निर्दलिया प्रीति खन्ना जीती नगरपालिका भूना से निर्दलिया अपार्णा जीती निकाई चुनाब में बंपर जीत पर हर्याना बिजेपी प्रदेश अध्यक्ष ओपी धन्खड काफी गदगद दिखाई दिए उनसे खास बात चित की हमारे सहयोगी सुशेल सी ने क्या कुछ कहा उन्होंने आई आई आपको भी सुनवाते हैं हर्याना में छोटी सरकार भी बीजेपी की बन गई है और हमारे साथ हर्याना के प्रदेश अध्यक्ष भारतिय जनता पार्टी के उन्प्रकास धन्खड जी है सबसे पहले आपको बहुत-बहुत बधाई काफी टफ था आज विजल्ट आए मैं सेलूट करता हूं हर्याना की जनता को अंगराई है और भी इसी चुनाव और भी है निगम के चुनाव है पंचायत के चुनाव है लेकिन इसी तुरुप से चुनाव अपने आपने लड़ना एक कोसल भी है और एक ज्ञान भी है और भारती जनता पारिटी चुनाव और लड़ना जो है बहुत समय से ते करती है और भारती जनता पारिटी मैं कहूंगा कि हमारे कारे करता है बहुत नीचे तक जाके चुनाव में परिश्रम करते हैं तो कारकरताओं के परिश्रम और पुरसार्थ को मैं परणाम करता हूं में के काण से इतनी अच्छी विजय हम आसिल हुई मुझे लगता है कि जब आप लोगों ने सिंबल पर लगने की सोची थी और फैसला किया था उस वक्त यह पता नहीं था कि कॉंग्रेस इसमें नहीं है और जब कॉंग्रेस सिंबल पर नहीं लड़ी तो यह कितना टॉफ था बड़ा कठिन था कि अकेले चुनाओं में जाना अकेले लगना इस वास्तों में हमने इस पर विचार करना पड़ा 28 को हमारी election committee बैठी थी एक तरीक को दुबारा से हमारी election committee को बैठना पढ़ा कि हम एक तरह से अकेले मैदान में रहे गए हैं और बात में सबको लगा कि त्यारी बहुत अच्छी हमने की वही है तो भी कोई बात नहीं और वो दाना रूपों में आएंगे ही आएंगे अपना सिंबल चिपा के आएंगे आने तो वाले हैं तो इस नाते से फिर हम गए और जनता का अशिर बाद हमको मिला जो तयारी थी तयारी के आपने जिक्र किया अब विकास की बात आती है धायत्व की बात आती है तोक में बोट तो मिल गए लेकिन आप दायित्व है डवलप्मेंट का उसको लेकर क्या कुछ प्लानिंग है देखिए पिछले आठ सालों में खुले में सोच मुक्त हुए हैं हमारे सहर और गाउन सवस्ता का स्तर बढ़ा है सवस्ता के प्रतिस परदाएं होने लगी है आप देख रहे हो कि ब्यूटिफिकेशन बढ़ा है जितने भी ऐसी जगए थी जिन स्तानों पर कुछ ना कुछ हमारी कल्चर को दिखाया जा सकता है मैं सब नगरों में देखता हूँ उस देखेशे पानी पत से निकलो हर सहर में मैं देख रहा हूँ कि सौंधर ये करण बढ़ रहा है स्मार्ट सीटी का कंसेप्ट आया है और लोगों की जावरुकता भी बढ़ी है तो उसके कान से मुझे लगता है कि जो एक कंसेप्ट है पूरी दुनिया में लायबल सीटी कि जीने योगे सहर कौन से हैं तो आने वाले समय में इस लेवल पर भी हम आगे बढ़ेंगे और ये तैव हुआ करेगा कि किस सहर में जाके रहना सबसे अच्छा है तो उस नाते से और भेतरी की तरफ हमारे नगर जाएंगे 27 बिंदो का संकल पत्र हमने जारी किया था और उस पर हम काम करेंगे ट्रिपल इंजन का नाम आपने दिया था अब ट्रिपल इंजन आ गई बिल्कुल देखिए लोगों ने इस बात पर भरोसा किया जो हमने कहा था कि वही तीनों सरकार एक सुतर की होंगी तो निश्चित रूप से हमने कहा था कि सुबह दस बजे मोधी जी कोई घोसना करें तो तीन बजे तक अपने सहर में भी हो जाए और यह तभी हो सकता है जब राज्य सरकार और चोटी सरकार एक समान हो लोगों ने उस पर भरोसा किया रविश्वास जताया लोगों का मयाब हारी आखरी सवाल श्रेक किसे देंगे जीत का और जहां हारे हैं उसको लेकर क्या कुछ रण निकिए देके सबसे पहले जनता का धन्यवाद है उन्होंने हमको आशिरवाद दिया और कारकरताओं के प्रुसार्थ को में सरे देंगा उसके साथ साथ प्रधान मंतरी जी और मुख्य मंतरी जी को में सरे देंगा जहां हारे हैं वहाँ निश्ची दुरुप से हम कुछ मनेजमेंट अच्छी नहीं कर पाए क्षान पर नेच्छल ज्वाइस जिन पर हम जाना चाहते थे जहां नहीं पाए कुछ कारणों से और उसी कारण से हमने वहाँ जैसे रिजल्ट हम चाहते थे हमको नहीं मिलें वह जहानकारी में और बहतर करेंगे जहां हारे हैं। कि कहते हैं सपने पूरे करने के लिए और इस बात को गुझरात के बडुद्रह में आए उजेद रास्य ओपन्मास्टर सिफल्स इत्लाक्टिक्स चैंपेंशिप में हर्याना की एक 105 साल की महिला ने 100 मीटर रेस पे दो गोल मैडल जीत कर सच कर दिया हुमर का शतक पूरा कर चुगी परदादी ने 100 मीटर रेस 45 दिशमलब 4 सुनिया सेकिंड में पूरी कर निया रिकॉर्ड कायम किया यह रिपोर्ट दिखिये साय के जजबे को सलाव 105 साल की उमर में मिला नया पुकाम दादी की दौड में दिखी हॉसलों की उडान हलाच से हारे तो हॉसलों ने संभाला धल्ती उमर में सपनों को सवारा न सपने देखने की कोई उमर होती है ना उन्हें पूरा करने की तीन साल की उम्र में अगर पहाड चड़ा जा सकता है तो 105 साल की उम्र में रैसलिंग करने का शौक भी हिंदुस्तान की मिट्टी से उपता है खेलों में बे मिसाल रहे हर्याना की खिलाडियों ने एक और कमाल करके दिखाया है युबाव का जोश तो खेल के कई मैदान पर आपने देखा होगा लेकिन दादी की ये डौट लोगों को उमीद और सीख दे रही है कि उम्र का पड़ाव ठेहराव नहीं होता हर्याना के जर्खी ताद्री की रहने वाली 105 साल की रामबाई ने नया रिकॉर्ड कायम किया है गुजरात के बदोद्रा में आयोजित हुई राष्ट्रे उपन मास्टर्स एटलेटिक्स चेंपियनशिप में रामबाई जी ने 100 मीटर दोड को रिकॉर्ड समय में पूरा किया 105 साल की जुनूनी महिला ने 100 मीटर की दोड महर 45.40 सेकिंड में पूरा कर लिया इससे पहली ये रिकॉर्ड 2017 में 101 साल की मानकॉर के नाम था जिन्होंने 74 सेकिंड में रेस पूरी की थी 2022 में रामबाई ने 45.40 सेकिंड में रेस पूरी की 2017 में मानकॉर ने 74 सेकिंड में रेस पूरी की बदली हुई लाइफ स्टाइल में उम्र का शतक पूरा करपाना लोगों के लिए चुनोते भरा हो चला है अगर कोई इस उम्र को बार भी कर ले सेहत से नराज की और जिन्दिगी में शिकायतों का बोज बढ़ जाता है ऐसे में ख्वाब बुनने और पूरा करने का खयार को तो दूर हो जाता है लेकिन मिसाले ऐसी ही मुश्किलों से गुजर कर बनाई जाती है जो एक सो पास साल की रामबाई ने दी है हर्याना की इस रामबाई ताई के होसले को मुख्य मंत्री मनुखलाल ने भी सराया है फिर मनुखलाल ने टूइट कर लिखा खेलों में जंडे गारने की बात हो तो फिर हर्यान्वियों की उम्र आड़े नहीं आते फिचाए हमारे बच्चे हूँ यूवा या सो साल पार की बुजूर एक सो पांच वर्ष की आयू में ताई रामबाई जी ने सो मीतर दोड रिकॉर्ड समय में पूरा कर बदौडराव में प्रदेश का जंडा बुलंद कर दिया है ताई के दस्वे को सलाँ इस उम्रों में तमाम लोगों के लिए प्रेणा बने रामबाई का जन्म एक जन्वरी 1917 को हुआ था रामबाई बदौडरा में आयोजेत इस प्रतियोगिता में अकेली डोडे क्योंकि प्रतियोगिता में 85 से उपर का कोई प्रतियोगी नहीं था उन्होंने सेकरो दर्शको के होसला अवजाई के बीच 100 मीटर की दोड़ पूरी की और 200 मीटर की दोड़ को उन्होंने 1 मीटर 52 सेकिंड में पूरा कर विश्व मास्टर्स में 105 की उम्र में स्वन जीतने की उपलब भी हासिल की अपने होसले और जुरून की बदौलत दो स्वन पदक चीज़ कर सभी को प्रे रिस्खिया रामबाई कहती है कि सुबह जल्दी उतना और खेतों में की गई महलत उन्हें फिट रखती है अपनी इस उपलबदी के बाद रामबाई ने विदेश यात्रा की इच्छा जाहिर की है दादी की दमदाज दोड ने जहां युवाओं के लिए प्रेना स्रोत बनाया वही हर्याना के खिलाडियों की शान को भी बढ़ाया है हर्याना के खिसानों को प्रोचसान देने के लिए सरकार ने दलहन और तिलहन के फसलों पर प्रोचसान राशी देने की युजना तैयार की है ये रिपोर्ट देखिए प्रिकास और बदलाव की रहा से खिशी छेत्र भी अचूता नहीं रहा है हर्याना के किसानों को ज्यादा मुनाफ़ा देने के लिए सरकार लगाता किसानों को प्रोचसाहित कर रही है किसारों को आथिक रूप से शिशक्त बनाने के लिए हर्यान सरकार किसारों को नए शन्सादलों का इस्तेमाल करना, तक्निकी शिक्षा देना और बज़ार के मानकों को समझने में मदद कर रही है सरकार की कोशिशों को किसारों का सहयोग मिला और प्रदेश में परंपरागत खेती के साथ फसल विविदिकरण को भड़ावा मिला है किसारों के इस उच्छा को बनाय रखने के लिए हर्याना सरकार ने एक और बड़ा कदम उठाया है सरकार ने फसल विविति करण के तहट दलहन और तिलहन की फसलों को भड़ावा देने के लिए एक नई योजना की शुरुवात की है योजना के तहट दलहन और तिलहन की फतल लगाने वाले किसानों को सरकार की तरफ से 4,000 रुपए तती एकर बितिय साहिता प्रदार की जाएगी सरकार से मिले इस तौफे से किसानों को दुखना फाइदा होगा इस योजना से जहां किसानों की आएध मुग ने होकी वहिक किसानों की पैदावार पर भी इसका सीधा असर पड़ेगा जिसे की किसार पारंपरिक खेती के तहत धान गेहु की बिजाई की जगा फसल विवितिकरन को अपना कर उपलब्ट प्रकर्थिक संसाधनों के अधिक दोहन को कम किया जा सकता है साथी साथ इससे आमदनी में भी भड़ोती कर सकते हैं इसके साथ ही पैसर से 77 सिचाई जल की भी बचट होती है पसल विवितिकरन से कारवन का संचय एवं ब्रैदा की उर्वरा शक्ती बनी रहती है इससे पसल से संबंधित कीटों एवं रोगों के रोप जनक प्रभाब को लियोजिप किया जा सकता है सरकार की सिपहल से इस साथ के खरीब सीजन में एक लाख एकड में दलहली और तिलहली पसलों को बढ़ावा मिलेगा 70,000 एकड में मूंग और अरहर की पैदावार संबब 30,000 एकड में संबब अरंड और मूंग फली की पैदावार इस जोजना को दक्षिन हर्याना के साथ सिलों से शुरू किया जाएगा निवाडी, धिवानी, चर्खी, दाद्री, महिल रिकर, धजज़र, हिसार और नू के किसानों को इसका सीधा फायदा मिलने वाला है सरकार के जोजना का लाब लेने के लिए किसानों को पहले मेरी फसल मेरा ब्योरा पोर्टर पर पंजिकरन कराना होगा और वेरिफिकेशन के बाद ही साहता राशी किसानों को मिल पाएगी फसल विवितिकरन को भरावा देने का फैसला भूमी की उरवरता को बनाय रखने की ज्रिष्टी से भी महत्वपूल है डाल की फसले मिठी की सेहत को अच्छा बनाय रखती है और डाल की फसलों की उपर से मिठी में नाइट्रोजन की पूर्ती होती है जिससे किसानों को दूसरी फसलों के लिए भी नाइट्रोज़र फर्टिलाइजर की अवशक्ता कम रह जाती है वही तलहन की फसलों की पैदावार से किसानों को ज्यादा से ज्यादा मुनाफ़ा मिलेगा क्योंकि देश में खादय तेल आपूर्टी में कम ही देखी जा रही है ऐसे वे तेल की आपूर्टी होने पर किसानों को इसका अच्छा दाम मिलेगा दलहन और तिलहन की अधिक पैदावार के लक्षे के साथ आगे बढ़ रही सरकार किसानों को नए और अच्छी गुड़वर्ता वाले बीजों की जानकारी दे रही है पसलों का विविती करण मौझूता समय की जरूरत है और इस जरूरत को पूरा कर किसान अपने लिए बहतर अफसर तलाज सकते हैं किसानों की आये दो गुनी करने और किसानों को जादा लाब पहुंचाने के लिए सरकार की तरफ से अधक प्रियास किये जा रहे हैं अब सरकार की मैशा है कि कपास फसलों के जरीए किसानों की आमधनी दो गुनी हो जाए अब कपास के फसल उगाई से किसानों को जादा लाब कैसे होगा इसे जानने के लिए देखिए हमारी खास रिपोर्ट हर्यानों में किसानों के आफिक स्थिती बहतर करने के लिए सरकार के और से कई तरह की योश्णाय चलाई जाती है और किसान जादा से जादा नई तरह के की फसलों की खेती करें उसके लिए भी सकमे सवेबर किसानों को प्रोच्छा है किया जाता है हर्यान सरकार भी कपास की खेती करने वाले किसानों को गती 81,000 रुपे की सबसी भी दे रही है ताकि किसानों को जादा से जादा लाब पहुचाय जा सके और कपास की फसलों में प्रिद्धी की जा सके अब आपको समझाते हैं कि हर्यान सरकार में कपास के उत्पादग को भढ़ाने के लिए क्या फैसला लिया है कपास के रखबे को बढ़ाने पर सरकार कल दो हर्यान सरकार में राज्च्छे वे तेसी कपास का उत्पादग बढ़ाने का फैसला लिया है इसके लिए सरकार ने लक्ष भी भी निधारित किया है पिछले सीजर में सरदेश में जहाद करीब 14 दशभलव 9.01 में कपार की खेटी की गई थी तो इस खरीब सीजर में सरकार ने 19.25 दशभलव 2.25 दश्ट के लिखाए का लक्ष रखा है जो किसान का पास की पसल की उगाई करना चाहता है उसके लिए सरगार की तरफ से कई लाब दिये जाएगे और उस लाब के लिए किसानों को पहले रेजिस्ट्रेशन करना जरूरी होगा चुलिए अब आपको बताते हैं कि किस्तान का पाथ पसल की उगाई के लिए मुनावा कैसे कमा सकता है सबसे पहले मेरी पसल मेरा व्योरा पोर्टल पर रेजिस्ट्रेशन करना होगा आधिकारिक व्यापसाइट पसल.hariana.government.in पर जाकर ये रेजिस्ट्रेशन होगा किस्तान इकत्स जून तक अपना रेजिस्ट्रेशन करा सकते हैं इससे पहले रेजिस्ट्रेशन करने की आखरी तारी इकत्स मई थी किस्तानों की मांग के बाद तारी आगे बढ़ाई गई बढ़ादे की कपाँख खरी सीजन में उगाई जाने वाली एक प्रमुक नक्दी फसल है इसका मांधिक भी काफी अच्छा खासा है अगर किस्तान सई तरीके और दिशिशक्यों की सला से इसकी खेती करे तो कम वक्त और कम लागत में बढ़िया मुनाफ़ा कमा सकते है और ये मुनाफ़ा किस्तानों को मिल सके इसके लिए समय समय पर दरकार की तरफ से भी इसको लेकर किस्तानों को प्रोच साहे किया जा रहा है मुख्य मंत्री ने खेलो इंडिया यूद गेम्स के बाद अधिकारियों के जाद समिक्षा बैठा की और प्रधेश में खेलों को भड़ावा देने के लिए कई एहम फैसले लिए हरियाना में खिलाडियों का जजबा किसी भी वज़े से कम न हो और उनकी प्रतिभाद संसाधनों के भाव में सिमट करना रह जाए इसका ख्याल हरियाना सरकार बखू भी रखती है खिलारियों को प्रताहित करने के लिए हरियाना सरकार खेल अकादमी की संक्या बढ़ाने का काम कर रही है हरियाना के मुख्यमंत्री मनोहरलाल ने अधिकारियों को हरियाना खेल अकादमी की स्थापना के काम में तेजी लाने के निर्देश दिये हैं ताकि देश भर से आने वाले खिलाडियों को यहां बहतरीन प्रशिक्षन दिया जा सके। मुक्यमंत्री ने बुध्वार को खेलो इंडिया यूद गेंस 2021 की समिक्षा बैठक की। इस दुरान मुक्यमंत्री ने अधिकारियों को निर्देश देते हुए कहा कि हारियाना में बनाया जो रहा खेल पुनर्वास केंद्र, देश में ये उधारन सापित करेगा कि हारियाना ना केवल अपने खिलारियों को सर्वस्रेश्ट खेल सुईधाय प्रदान करता है, बलक अधिकारियों से कहा कि राज में अंतराश्ट्री मानकों को पूरा करने वाले आल वेदर स्विमिंग पूल का निर्मान किया जाए, ताकि खिलारी साल भर प्रैक्टिस कर सकें, उन्होंने कहा कि इस तरहें अथ्लैटिक्स और जिमनास्टिक्स इनके लिए उप्युक्त सु इसके साथ ही मौके मंतरी ने अधिकारियों को निर्देश दिये कि अधिकारी उन कंपनी के साथ सहयोग करें जो खेल को बढ़ावा देने के लिए CSR फंड उपलब्द कराने में दिल्चस्प भी रखती हैं। अंतराश्ट्री खेल आयोजनों के लिए भी तयार करेंगे। अंतर प्रयात कर रही हैं। अगनी वीरों को मनोहर गारंटी मिली हैं। सेना में चार साल तक नौकरी वाले स्कीम के तहट सेवा निवरित होने वाले युवाओं को प्रधेश में रोजगार की पक्की गारंटी मिली हैं। दूर होगा भ्रम। समझेगा युवामन। शटेंगे दुविधा के बादल। मनोहर गारंटी से सुरक्षित हुआ कल। युवाओं की सोच राष्ट निर्मान करने का काम करती है। ऐसे में युवाओं का भविश्य को लेकर आशंकित रहना दुविधा भरा हो सकता है। युवाओं को भविश्य की चिंता से मुप्त करने के लिए हरियाना के मुख्यमंद्री मनोहर लाल ने युवाओं को गारंटी भी है। निर्मान ने योग दिवस्य के मौके पर बड़ी घोश्ट की। पिछले साथ दिन से प्रदेश में देश में एक विवाद बना है क्या विवाद बना है कि हम अगनीवीर बनेंगे लेकिन चार साल के बाद 75% लोग को वापिस आना होगा 25% वहाँ जो है उनको रखा जायेगा तो यह 75% क्या करेंगे पहली बात तो यह है यह competition का जमाना है प्रत्योगता का जमाना है और प्रत्योगता में वही आगे निकलता है जिसका शरीर सधा हुआ हो जिसका मन सधा हुआ हो जिसका मश्तिस्क सधा हुआ हो जो बाकी सबसे आगे निकल सके उस सबसे पहले जो है वो अपने आपको स्थापित करता है चार साल में वो जो नौजवान है जो अभी 21 वर्ष का ही होगा 25 वर्ष के बाद आने के बाद उसका शरीर मन बुद्धी उस ट्रेनिंग से बरपूर होकर के सधा हुआ होगा और ये ट्रेनिंग कई बार तो हम जो अपनी सर्विसिस देते हैं पुलिस में वाकी जगा में यह हमको उनकी ट्रेनिंग कराने ही पड़ती है नौनो महिने एक एक साल तक लेकिन चार साल की इस ट्रेनिंग के बाद अगर वो वापस आता है तो बहुत उपयोगी व्यक्ति बन करके आएगा हमें हरियाना के इंदर जो नौकरियां देते हैं हम भी दस परकार के उनके टेस्ट लेते हैं ट्रेनिंग कराते हैं सब कराते हैं हमको ये धहर में आया कि इतनी बड़ी संख्या तो है नहीं जो वापस आएगी हर साल आज से चार साल के बाद पहली भर तीस साल होगी तो चार साल के बाद उसमें से यानि 75 प्रसेंट जो लोग वापस आएंगे उनको हरियाना सरकार की नौकरियों में यानि उनको खपाना उनको लेना उनको सुरक गुरूप सी की नोकरी में जो भी किसी काडर में भरती उना चाहे भरती हो जा और नहीं तो हमारी पुलिस की नोकरी अंसी है गारेंटी उसको जुरूर मिलेगी मुख्य मंत्री ने कहा कि प्रढान मंत्री नरेंदर मोधी ने सेना में आमुल चूल परिवर्टन किया है और अब तकनी की आधार पर सेना को और अधेक सूसर जित किया जाएगा उन्होंने दस्वी से बारवी कख्षा कि युवाओ को अफसर मिलने का दावा करते हुए कहा कि अगनीपत युवाओ के लिए ही नहीं बल्कि सेना के लिए भी भैतर यूजना है मुख्यमंद्री ने कहा कि हरियाणा अगनीपत सेनिकों के लिए नौकरी सुनश्चित करने वाला देश का पहला राज्य है मन्च से घोशना करने के बाद मुख्यमंद्री मनोहलाल ने ट्वीट कर भी युवाओ को भरोसत दिलाया कि उनके भर्ष्य को लेकर सरकार सठेट है और उन्हें सेना से सेवा निवरत्पी के बाद भी सरकारी नौकरियों में प्रास्मिकता दीजवाईगी सियमंद्री मनोहलाल ने ट्वीट कर कहा कि मैं घोशना करता हूँ कि अगनीपात योजन की तहत चार वर्ष बेस की सेवा करने की बाद वापिस आने वाले अगनीवीरों को गारंटी के साथ हर्याना सरकार में नौकरी दीजवाईगी हर्याना खेल में मैडलल लाने वाले अपने पहलवान को भी नौकरी देता है और अब मातर भूमी की रक्षक को समर्पित सेना के जवान यानि अगनीवीरों को भी देगा आप बस देश की चिंता करिए, आपकी चिंता हम करेंगे, जवान, किसान और पहलवान, यह है हरियान की शान हरियान जायरी में इतना ही आप देखते रहें, हरियान न्यूज